हालो दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तों चलिए बिहार के तमाम 15 बड़े ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के की जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरब से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दें इसके साथ ही वीडियो के अंत में आप से एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है जिसमें से किसी एक को बिहारी मीडिया की ओर से एक लखी प्राय जितने का मौका मिलेगा साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नेचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें आज की सबसे पहली कबर DLAड परिख्षा की तारिकों का एलान बिहार बोड ने जारी किया सेडूल जिहां बिहार विदाले परिख्षा समिती ने DLAड की विसेस परिख्षाओं की तारिकों का एलान कर दिया है BSB के दक्च आनंद की सोर ने कहा कि अगले महिने 6 अप्रेल से 10 अप्रेल तक डेलेड की विसेश परिक्षा का आयोजन किया जाएगा उन्होंने बताए कि दो पालियों में परिशा ले जाएगी पालि सीटिंग स्वा 10 बजे से दो पर 1 बजे तक और दूसरी सीटिंग दो पर 2 बजे से साम 5 बजे तक आयोजन की जाएगी बिहार बिदाले परिचा समिति की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक डेलेड की विसेश परिचा का एडमिट काड बोर्ड की अधिकारी ब्यक साइट secondary.biharwoodonline.com पर 24 मार्ज से उपलब्द रहेगा आगली बड़िकपर जडवे में सामिल होते ही 72 घंटे में MLC बने उपेंदर खुसवाहा 12 सदश ओं म में से एक उपेंदर खुसवाहा भी है सभी नए सदश ने बुदवार साम सपद गरहन कर लिया है इसके साथ ही उपेंद्र खुस्वागा के नाम एक खास रिकॉर्ड वी वन गया वो चारो सदनों के सदस से बनने वाले चोथे निता हैं तो दूसरी और MLC मनोने में हिस्सेदारे नहीं मिलने से माजी और सहनी नाराज लेकिन NDA छोड़कर नहीं जाएंगे राजपाल कोटे से 12 MLC मनोने के बाद NDA में सामील जितार माजी और मुकिस सहनी में अपनी हिस्सेदारे नहीं मिलने पर विरोध जताया जितार माजी की पार्टे उनकी राय तक नहीं पूछी गई हाला कि इस नाराजगी के बावजूद दोनों एंडिया में ही बने रहेंगे आगली बड़ी कवर पटना में कॉरंटाइन सेंटर फिर से सुरू माइको कंटेंडमेंट जोन बनेगा एरपोर्ट पर उतरते ही लगेगी व्यक्सिन कोरोना के खत्रे को देखते विए पटना जिला प्रसासन एक बर फिर से वाइरस को लेकर सक्रिय हो गिया है पटना में चो कॉरंटाइन सेंटर दोबारा सुरू कर दिया गया है इसमें से दो राजानी चेतर और बाकी चार ग्रामिन इलाकों में है राजानी पटना के पाटली पूद्र असोका में 165 और सगुना मोड इस्टेत राधा स्वामी आसरम में 60 बेड के विवस्ता के साथ कॉरंटाइन सेंटर की सिरुवात की गई है इसके अलावा बार दानापूर पाले गंज अनुमंडल में भे कॉरंटाइन सेंटर चालू कि आपना को की गया है कल से पानाप में सक्रियाम मरीजों की स्क्रेंडिंग की सुरू रूह हो गई है साथी साथ मास्क की चेकी नभ्यान की भी सिर्वात हो गई है इसके लिए पटना में छोटे में बनाए गई है पटना की डियम ने कहा कि लोगों को मास्क पानने के लिए जागरुक किया जाएगा इसके अलावा पटना एरपोर्ट पर उतनरने वाले यात्रियों की कोरोना टे तो करेंगे सियम हाउस का घेरा जिहां नितापति पाँच तेजसे यादव लगतार नितिस सरकार पर हमला बोल रहे हैं बुद्वार को उन्होंने एक बर फिर से प्रेस कॉनफरेंस कर बिहार सरकार के मंत्री रामसुरत राय की गिरपतारे की मांग की है उन्होंने कहा कि इतन कड़वंदन की ओर से किया जाएगा अगली बड़ी खबर विदानसवा के इतिहास का सबसिक काला दिन मंत्री ने भरेवी सदन में विदानसवा अधक्ष को डाटा रुवासी हुए अधक्ष आसन से उठकर चले गए जियां बिहार विदानसवा ने कल अपने इतिहास का सदन में आसन यानि विदानसवा अधक्ष ही सर्वोच होता है सर्वोच पद होता है वही आसन यानि अधक्ष सर्मसार हो गए भाजपा की मंत्री ने बीच सदन में विदानसवा अधक्ष को फटकार दिया रुवासे हुए अधक्ष ने सदन की कारवाई इस्तकित कर दी और स सदन छोड़कर चले गए बिहार विधानसवा ने आज तक ऐसा दिन नहीं देखा होगा विधानसवा एदक्ष को डाटने वाले मंत्री समराड चोधरी नितानंद राय और भुपेंद्र यादव के सबसे खास माने जाते हैं उन्हें विधान परिशत भेज कर मंत्री बनाया आपकी जानकारी के लिए बता दे कि विधानसवा एदक्ष ने विवस्ता कर रखी है कि विधायक जो भी प्रसन पूछे उनका ओंलाइन जवाब पहले ही सरकार दे दे ताकि विधायक पहले से हैं जवाब पढ़ कर और समय की बचत हो जिससे ज़्यादा से ज्यादा विध बिदान्सभा गशिन मंत्री से पूछा आप online जवाव क्यों नहीं देते हैं आपके विभाग का जवाब online नहीं आता है विदान सभा अधच के इतना ही मंत्री समरार चोधरी अधिक्ष से बहस करने लगे उन्होंने सुबह के नितक देखा था उनकी विवाग के बहुत सारे सवालों का जवाब नहीं आया था बस इसी बात पर मंत्री ने भरे सदन में अधिक्ष को ही फटकारना शुरू कर दिया सियम के साथ बैठक में बोले पियम मोदी कोरोना के दूसरी लहर को रोकना होगा गाओ में फेला कोरोना तो रोकना मुस्किल पुरे देश भर में कोरोना संकट के बढ़ते मामलों के बेच बुदवार को पियम नरेंद्र मोदी ने सभी राज्यों के मुखमंत्री के साथ वर् सामिल नहीं हुए, वहीं बेटक में, PM निकहा कि जंता को पैनिक मौड में लालाlor नहीं है, भाएक का माहौल नहीं बनाना है, हमें जंता की परिषानीцев मुक्ति दिलनी और पुरानी अर्मोवक को फिर से इस्तमाल में लाना होगा, पीम ने कहा कि कोरोना के खिलाब देश की लड़ाई को एक साल से ज़्यादा हो रहा है भारत के लोगों ने कोरोना का जिस परकार से सामना किया है उसे लोग उधारन के रूप में प्रस्तुत करते हैं आज देश में 96 फीसी से ज़्यादा मामले रिकवर हो चुके हैं 37 कोरोना पोजिटीव सहिद एक्सप्रेस 20 तक रद्ध जिया कोरोना के बढ़ रहे मामले को देखते वे जैनगर से अमरित सर जाने वाले सहिद एक्सप्रेस के परिचालन पर 17 मार्च से 20 मार्च तक लगा दी गई है मुदवार से पटना एरपोर्ट पर महराष्ट और 37 कोरोना पोजिटीव है हर इसतर पर कोरोना संक्रमन की दर कम है वही कोरोना संक्रमन के खत्रे से निमटने के लिए सरकार सतर्क है मुख्यमंत्री परिवहन योजना में गाड़े लेने को फिर से आवेदन परिवहन विवाग बिहार ने मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहट आटवे चरण के लिए आवेदन करने की समय सिमाताई कर दी है इसके तहट पंचायत वार आवेदन करने के अंतिम्ति थे 8 अपरेल तई की गई है इस योजना से जुड़ कर वंचित लोग अनुदान पर वाहन खरिद कर रोजगार से जुड़ सकेंगे आवेदन करने के एक महिने में लावोकों को गाड़े खरिदने के लिए अनुदान मिलेगा इस योजना में सरकार ने लावोकों की संख्या बढ़ाने का नेने पिछले साले लिया था इसके तहट 4 CST एवं 3 अच्तन पिछले जाती के लोगों को गाड़े खरिदने के लिए अ प्यार के सभी सारे इलाकों के ऐसे उपभोगता जिनको दो मा तक बेजली बिल नहीं मिल पाता था उन्हें अब चिंदा करने के ज़रत नहीं उपभोगता खुद अपना बेजली बिल खुद तयार कर सकते हैं उसके लिए बेजली कमपनी ने सेल्प बिलिंग मोबाइल एप बनाया है इस मोबाइल एप को इस तरह से तयार किया गया है कि उपभोगता अपना उपभोगता आईड़े डाल कर स्वाए अपने मिटर रेडिंग वा मिटर का फोटो अपलोड कर सकते हैं कमपनी के अधिकारियों ने बताए कि सबसे पहले उपभोगतां को गुगल प्ले इस टोर से सविधा मोबाइल एप डाउनलोड करना होगा इसके बाद आप बीजली मिटर की तस्वीर खेज कर मोबाइल के मैधम से एप पर अपलोड कर सकते हैं उसके बाद आप अपना बिल खुद बना सकते हैं बिहार बोर्ड इंटर का मुल्लाकन जल्द होगा पूरा इ ऐसे में उमीद जताये जारे कि बिहार बोर्ड जल्द ही इंटर परिचा के नतीजे जारी कर देगा आपको बदा दे कि बिहार बोर्ड ने सभी राज्यों के बोर्ड में सबसे पहले परिचा का आयोजन किया है और सबसे पहले या नतीजा जारे करने के तयारी में हलाकि ब बिहार बोर्ड इंटर के मुल्लाकन समाप्त होने वाला होगा इसलिए बिहार बोर्ड इंटर के नतिजे मार्च के आखरी सब्ता या फिर अप्रेल में जारी हो सकते हैं राज में सराब की होम डिलेवरी मंगवाई तो खेर नहीं स्पेसल टीम गठित LTF और स्वान दस्तत तयार जिहां राज में सराब की होम डिलेवरी मंगवाने वालों की अफ्खेर नहीं सराब का सप्लायर पकड़ा गया तो पुलिस उसके जरिये उन लोगों तक भी पहुचेगी जो अपने घरों पर सराब मंगवा रहे हैं सराब की होम डिलेवरी और तसकरी को लेकर पटना पुलिस अलट मोड में रहे रेंज आईजी संजे सिंग के निदेश पर पुलिस की लगबग एक दरजन टीम में सवियानु मंडल में सराब तसकरों की तलास में खाक चान रही है इसके अलावा एंटीअब और स्वान दस्ते को भी सराब माप्याओं के खिलाब चलाए जा रहे हैं अभियान में सामिल किया गया है हौली को लेकर इसे विसेश टीम का गठन किया गिया है इसके साथ पुलिस अब केरियर बोई की जरिये उन लोगों तक भी पहुचेगी जो सराब का ओडर देते हैं बाड़ी कबर नियोजी सिक्चको के लिए बड़ी खुसकबरी बिहार के टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज में बनेंगे लेक्चरर जिया बिहार के सरकारी विदालोय में काररत अहता धारी नियोजी सिक्चको के लिए एक बड़ी खुसकबरी है नियोजिक सिक्चक भी अब बिहार के टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज में लेक्चरर बन सकते हैं पटना हाइकोट ने याचिका का निस्पादन करते हुए साथ दिनों में रिजल प्रकासित करने का आदेश जारी कर दिया है बाड़ी कबर ट्रेफिक नियमों की अंदेखी पड़ेगी भारी 22 से आरा में चलाया जाएगा चेकी नभियान जी हाँ ट्रेफिक नियमों की अंदेखी करने वाले अब साथन हो जाए नियम तोड़ना भारी पड़ेगा इसके अनिपालन को लेकर 22 मार्च से जिले भर में सगन वाहन चेकी नभियान शुरू किया जाएगा ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करने वालों से जुमाने की वसुली की जाएगी वहानों को अन्यांत्रे तरीके से चलाने वह मोटर वहान अधिन्याम की सर्तों का पालन नहीं करने के कारण हो रहे दुरगटना वह मोट के मद्दे नजर उक्त फैसला लिया गिया है आपको बदादी के जगा जगा चोक चोराप पर धावा दल का गठन कर सगन वहान चेकिन अभियान चलाए जाएगा सभे धाना अधक्च मोटा रियान निरिक्चाट यातायात प्रभारे पकड़े जाने पर निर्दारित जुर्मानिक की रासी वसुल करेंगे और हमकी बड़कवर राइदानी पटना में एक्टूबर से नहीं चलेंगे पेट्रोल डिजल वारे ओटो और बस लगाना होगा सियनजी की जिया राइदानी पटना में प्रदोसन के बड़ोतरी को लेकर सरकार भी चीनतित है वहीं अब सहर के अंदर डिजल से चलने वाली नगर सेवा वाली बसो पर रोक लगाने की तयारी सुरू हो गई है परिवहान सचीव संजे कुमर अगरवाल ने नीजी नगर बस स्वाके बस मालिकों के साथ इस मामली पर चर्चा करने के लिए बैठक की जिसमें उन्होंने इस पश्ट निर्दिस दे दिया कि वो इन बसो पर जल्द ही सियनजी कीट लगाने की तयारी करे इसके अलावा वोटो में भी पेट्रोल डिजल को हटा कर सियनजी कीट लगाना जरूरी होगा मीडिया रिपोर्ट के अनुसार 30 सितंबर के बाद पट्टा सारी चेत्र में पेट्रोल वो डिजल से चलने वाले वोटो पर भी पुरी तरह से रोक लगा दी जाएगी आज के लिए आपका जारूर बताएं